ओके, मैंने आपको नोटिफाई किया था कि हम आज 11 बजे लाइव जाएँगे और हम वैसे तो 12 बजे ये लोग केले खाते हैं, पर मैंने कहा कि पहले ये कर दें, ये लोग कौन सा बड़े वक्त के पाबंद अंग्रेज़ लोग हैं, अगर 11 बजे भी मिलेंगे केले तो ये लोग खा लेंगे। तो एक एक करके दूँगा, नहीं तो ये तो धक्का मुक्की में मुझे पीट देंगे। हमारे यहाँ गाय, बैल, बकरे, कुत्ते सभी केले खा लेते हैं। और केले केले जो कुत्ते हैं, हाय राहुल, कुत्ते जो हैं वो छिलके नहीं खाते ऑफ कोर्स, तो छिलके फिर गाय खा लेती है। लो जी सर। हाय सबा। देखिए इनमें भी एक खबर फैल गई है कि आज केले जल्दी मिल रहे हैं, तो अब ये सब मुझे घेरना शुरू कर रहे हैं। हाय शैलजा। कोई यदि तरीका रहता ना कि फ़ोन गले में टंगा हो दो हाथ से खिला पाता तो ज़्यादा ज़्यादा आसानी हो जाती। Hi Anu, thanks for joining. Hi Vaibhav. Hi Shalini, मैं ठीक हूँ। हाँ जी शैलजा, यहाँ गर्मी शुरू हो गई है अब। अब की बार तो गर्मी थोड़ी लेट आई, पर फिर भी अब हो गई शुरू। थोड़े टाइम की बात है, फिर उसके बाद तो बारिशें शुरू हो जाएँगी। Hi Mukta, and thank you Rahul, and hi Vaibhav, thanks for joining again. Vaibhav हमारे काफ़ी अच्छे फॉलोअर हैं, हमें यूट्यूब पे भी फॉलो करते हैं। बाय द वे, जो आप लोग अगर इनसे नहीं मिले हुए तो ये तितली है। तितली ने आज देखिए पट्टी नहीं पहनी हुई, तो मैं आपको दिखाता हूँ, इसका पैर बिल्कुल हील हो गया, पिनिंग वाली सर्जरी है, तो इसके बारे में भी हम जल्द ही वीडियो बनाएंगे। बाय द वे, इस बुधवार हम गुरु के बारे में एक वीडियो बनाएंगे कि गुरु यहाँ कैसे आया, तो देखिएगा ज़रूर। Good morning Kalpana. Hi Nidhi. अच्छा, कल काफ़ी लोग कह रहे थे कि भाई गाय धूप में है, गाय धूप में है। तो एक तो मैं बता रहा था कि गाय जो है वो थोड़े टाइम तो धूप में आती हैं, गर्मियों में ज़्यादा टाइम अंदर रहती हैं, पर थोड़ी धूप इन्हें चाहिए। पर हमने एक शेड क्लॉथ भी अब बांध दिया है। लो जी, ये बजरंगी है। देखिए बजरंगी का वूंड कितना बेटर हो गया है। रतन जी एक्चुअली ये लंच है इनका लंच तो नहीं सॉरी लंच वाला स्नैक है, पर इस समय जल्दी दे रहा हूँ। मैंने कहा कि आपको एक बारी आप लोगों से भी मिलवा सॉरी कि आप लोग भी देख लें। सॉरी मैं थोड़ा बॉदर हो रहा हूँ, ये मुझे ना आगे पीछे धक्के मार रहे हैं। अभिषेक, ओ हो, ये केले झपट लिए गए मेरे। ए हटो। यार तुम लोग खराब हो। ये देखिए, यही बचा है मेरे पास खिलाने को। गुरु ये बैठा हुआ। गुरु लेकिन नहीं खाता केले अभी। टू यंग अब ये देखिए, ये सारे खुले हैं। सुंदर खुला है। ठीक है, चार्ली खुला ही अपनी मर्ज़ी से धूप में है। Thank you Kumar ji. Okay ये ले भाई सुंदर, तू खाएगा थोड़ा। सुंदर को दिखता नहीं है तो इसकी सबसे ज़्यादा परेशानी है भाई, इसको मिलना चाहिए। बाकी तो इधर उधर से ले ही लेते हैं। लो भाई, चार्ली। ए, नहीं। अच्छा छील के दे देते हैं तेरे को। रुक जा। लो। तुलसी अभी भी, तुलसी अभी भी ठीक नहीं है, सॉरी। एक सेकेंड, अब खा ले। हाँ देखिए, इनकी भी प्रेफरेंस रहती है, इसको छिला हुआ ही खाना था। मोती के भी फ्लूइड लगा है, तुलसी का भी अभी सेम ही कंडीशन है। बेटी जी तो मुझे भी नहीं नज़र आ रही कि वो कहाँ है इस समय, मैं देखता हूँ। अमित जी, मैं ब्रेकफास्ट नहीं करता, मैं सीधा रॉ लंच ही करता हूँ। ये देखिए चार्ली को क्या गधापन कर रहा है। वर्जीनिया ब्राउन कह रही can we get a glimpse of बेटी जी? श्योर, मैं देखता हूँ वेयर is she. Bobby नई टी शर्ट। ओके, कहाँ है बेटी जी, कहाँ है, कुछ आइडिया है? भाग गई क्या? अरे आ, वो बैठी, वो छुपी हुई है खुरली में, स्टेल्थ मोड में है ये आज। देखिए ये और संजू खुरली में हैंग आउट कर रहे हैं।
केल, हाथ, अब केले खाए गए हैं, चाट ले तूने चाटना है तो। Hemant ji I am doing good क्या हुआ तुझे? इनके भी देखिए मूड होते हैं। आप क्या घूर रहे हैं मुझे साहब? ओके सॉरी मैं भी थोड़ा साइड में आऊँ। खैर ओके आपके फार्म में एसी या कूलर नहीं जी, सिर्फ़ पंखे हैं फार्म में। फैजान जी, आपको भी ईद मुबारक। ओके, अब हम चलते हैं। ओके, ये कोना है, यहाँ पे मैं थोड़ा जानवरों से सुरक्षित हूँ। तो मैं अभी केले खिला रहा था तो मैं कुछ कमेंट्स वगैरह नहीं पढ़ पाया था। अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हैं, आप मुझसे पूछिए, मैं थोड़ा इत्मीनान से आंसर दूँगा क्योंकि मुझे कोई हरास नहीं कर रहा है इस समय। और फिर उसके बाद हम वीडियो ख़त्म करेंगे। अभी बेटी जी बाहर आएगी जब पता चलेगा कैमरा ऑन है। <laughs> ये बैठी मेरे साथ। सर, आपको तो पता होगा ब्रेकफास्ट मिस करना बुरी चीज़ है। गायत्री जी, नहीं, ऐसा है नहीं। अगेन वो कहते आए हैं, पर ऐसा नहीं है because intermittent fasting हो जाती है, क्योंकि सात बजे मैं डिनर करता हूँ, साढ़े सात तक डिनर ख़त्म हो जाता है। आधा घंटा उसके बाद बैठ के हम बात बात करते हैं तो साढ़े सात से लेके सुबह सात बजे तक सॉरी सुबह मेरा एक बजे जो लंच रहता है तो उसमें काफ़ी अच्छी अट्ठारह घंटे टाइप की एक इंटरमिटेंट फास्टिंग हो जाती है, सोलह अट्ठारह घंटे की तो वो काफ़ी अच्छा है बॉडी को ब्रेक देना। परागी जी का कहना है, रॉबिन जी मैंने बहुत सारी वीगन रेसिपीज़ ट्राई की, अगर मैं आपके पेज पर पोस्ट करना चाहती हूँ तो किधर करूँ? परागी जी, आप हमारा फ्रेंड्स ऑफ़ पीपल फार्म है उसको ज्वाइन करिए। अगर आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करेंगी तो मैं आपको लिंक भेज दूँगा। वहाँ पे प्लीज़ आप पोस्ट करिएगा और अगर कुछ वीडियोस हैं आपके तो आप हमें भेजिएगा, हम अपने चैनल पे भी पोस्ट कर सकते हैं। आप मुझसे डायरेक्ट मैसेज करिए या मेरा ईमेल है robin at Peepal Farm dot O R G वहाँ पे आप ईमेल करिए। मोनिका जी, बेटी जी ग्रम्पी नहीं है, बस सुस्त है। You know mood पे होता है, कई बार हम उठते हैं जैसे you know sometimes I wake up और आप you know you feeling depressed कई बार कुछ कर नहीं सकते it's just mood Naveen ji, आपको भी ईद मुबारक। सुरभि जी, बेटी जी क्यों नहीं एक्टिव नहीं कह सकते।
बीबीएन बड्डी में कोई डॉग रेस्क्यू सेंटर है सर? मनी जी, मुझे नहीं पता कि नड्डी में कोई बद्दी में कोई डॉग सेंटर है या नहीं, पर आप W A Peepal Farm dot O R G slash W A पर अपना पिन कोड भेजिए तो वहाँ पे हम आपको रिस्पॉन्ड करेंगे। अगर वहाँ पे कोई ग्रुप होगा एक्टिव, फिर वहाँ पे आप पूछ लीजिएगा। Thank you Praful जी, बेटी जी इंडीड प्यारी है। Alan ji, we manage so many animals with help of a great team. क्योंकि मैं तो फार्म मैनेजर हूँ, मीडिया देखता हूँ, ज़्यादातर एनिमल एरिया में साहिल है, बॉबी है, राधा है, अभी डॉक्टर अंकित छुट्टी पे हैं, वैसे वो भी होते हैं, दौलत राम होता है, दिनेश होता है, ये सारे लोग मैनेज करते हैं। एंड ये सारे लोग बहुत ज़्यादा कंपैशनेट हैं एनिमल्स के लिए, तो अच्छे से मैनेज हो जाता है। मैं किसी और पे कैमरा डालता हूँ, मुझे लग रहा है मेरी शक्ल देख देख के आप लोग बोर हो जाएँगे। ये साहब कैमरे पे आना चाह रहे हैं। शैलजा जी, हम आपके बिहाफ पे अडॉप्शन पोस्ट कर सकते हैं, आप हमें ईमेल करिए नमस्ते at Peepal Farm dot O R G पे। ऋषिराज जी, एक फीमेल डॉग है, वो भाग गई है, कैसे पकड़ूं, देखते ही भाग रही है। ओके ऋषिराज जी, एक पिल आता है एसीपी करके, आपको अपने वेट से मिल जाएगा और आप देखिए, आप वो पिल देंगे, डॉग ड्राउजी हो जाएगा, उसके बाद आप उसे पकड़ पाएँगे। Kapil ji, I am glad आपको हमारे पेट्स के नाम इंटरेस्टिंग लगते हैं। उदय जी का कहना है, my wife was non veg before marriage, she turn vegetarian after we got married and now she is planning to go vegan. Uday ji सही, congratulations to you and your wife. Vinod ji, जो डॉग्स हैं वो खिचड़ी टाइप खाते हैं, उसका वीडियो हमारे यूट्यूब पे भी है, people YouTube dot com slash Peepal Farm पे। और जो मील्स आ, ये लोग खाते हैं, ये लोग खाते हैं भूसा और हरा घास। ओके, ये धीरे धीरे आ रहे हैं मेरी तरफ से। हे, ये देखिए, ये देखिए, आपको ये नज़र आ रही है बदमाशी इसकी। ये कैमरा ब्लरी कर दिया क्योंकि इसने चाट लिया। हाँ। <laughs> अच्छा, मैं आपसे एक और बात करना चाहूँगा। ये देखिए, ये हैं हनुमान जी, ठीक है। अब इनको हमने दो रस्सी से बांधा हुआ है। एक सेकंड साहब, अपनी शक्ल हटाएँगे प्लीज़। ये देखिए, ये हमने इसको दो रस्सी से बांधा हुआ है, ठीक है। अब थोड़े टाइम पहले मैंने एक वीडियो किया था कि मैं दूध क्यों नहीं पीता, जिसमें मैंने दिखाया था कि जब मैं बाहर गया तो लोगों ने अपनी जो गाय है दो दो रस्सी बाँध रखी है, वो सर भी नहीं हिला सकती।
अब लोगों का कहना यह है, आपत्ति यह है कि जी आप भी तो देखिए गाय को दो रस्सी पे बांधते हैं, पर देखिए इस बात में संदर्भ जो है वो बेहद ज़रूरी है। एक ये है कि हम एक बैल को रस्सी पे इसलिए बाँध रहे हैं कि भाई लोगों ने उसके पैर पे दरात मार दी है, ठीक है, हमें उसको हैंडल करना है, हमें उसका ट्रीटमेंट करना है और हमें उसकी और अपनी सेफ्टी दोनों को देखना है। और परमानेंट दो रस्सी पे नहीं बाँध के रखते, ट्रीटमेंट के दौरान रखते हैं, फर्स्ट हाफ में जब वो बाहर आता है। और एक गाय को इसलिए दो रस्सी पे बांधना क्योंकि आपने उसका दूध चुराना है, आपको उसको उसके बच्चे से परे रखना है, ये दोनों अलग-अलग संदर्भ है, ठीक है। तो आप इन, आप बात को संदर्भ से परे देखेंगे तो जाहिर सी बात है वो उल्टी लगेगी। तो ये मैं क्लैरिफाई करना चाह रहा था। आशीष जी, मुझे हमारे यहाँ जब तक बंदर था तो वो जो डॉग्स का खाना था वो भी खाता था और वो फ्रूट वगैरह भी खा लेता था, जो गाय के लिए गोभी वगैरह आती थी, टमाटर आते थे और केले भी खाता था। मनीष जी, तुलसी अभी तक ठीक नहीं है। आशीष जी, मैंने ओके जवाब कर दे दिया। हाय मौसमी। Deepa ji, what you mean by passive adoption? Like आप यहाँ पे हमारे किसी एनिमल को स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो आप हमारा जो पीपल फार्म वेबसाइट है उस पर स्पॉन्सर करके पेज है, वहाँ से कर सकते हैं। ओके, चार्ली पे चलते हैं। ओके, पहले आपको मैं गुरु दिखाऊं। गुरु को, Guru wants best of both worlds. इन्हें छाया भी चाहिए और इन्हें धूप भी चाहिए। जैसे भाई ज़्यादा गर्मी भी ना लगे और ज़्यादा ठंड भी ना लगे। जैसे वो एक जोक है ना कि ऊपर से तो अच्छे कपड़े पहन लिए, जैसे मैं लाइव करते हुए करता हूँ, ऊपर से अच्छे कपड़े पहन लिए, नीचे जो मर्जी पहन रखा है। कभी कभी कोई घर पे आ जाता है, कभी कभी कोई नहीं भी आता वाली बात है। <laughs>
Said just she follows procedure. These doors should be closed when they're closed.
Nagendra जी, आप हमसे लेट जुड़े, तुलसी अभी तक ठीक नहीं है।
कुत्ते बाहर ही ना दीवारों पर मारना देखना अंदर बाहर है ना आधे भी दीवारों पर। दीवारों पर फिराए हाँ आधे भी कुत्ते बंद कर लेता
ओके, मेरे को बिल्लो की आवाज़ आ रही है। ये रही बिल्लो। कहाँ जा रही है बिल्लो इतनी स्पीड पे? एनीवे, तुलसी के लिए ये देखिए, ये जो है ये पानी गर्म है। साहिल ने जो फ्लूइड है ना वो गर्म पानी की बोतल, गर्म पानी में डुबो रखा है फ्लूइड की बोतल, ताकि ये फ्लूइड गर्म हो जाए और फिर ये इसको दे रहे हैं। तो देखिए, हमसे जितना हो पड़ता है हम वो पूरा प्रयास करते हैं, उसके आगे वो जो सब कुछ है वो भगवान के हाथ में है। तूने इसको इंजेक्ट क्या किया?
न्यूरोकाइंड।
न्यूरोकाइंड।
एनीवे anyway, अगर आप में से कई लोग रेस्क्यू या क्लिनिक खोलने का सोच रहे हैं तो मैं आपको बताऊँ, जैसे आप देख रहे हैं ये हमारा जो वेस्ट है एक पर्टिकुलर बकेट में जा रहा है। इसके बाद जो वेस्ट है हम चार तीन अलग अलग कलर्स में सेपरेट करते हैं और बायो हैजर्ड की एक सर्विस है सुरक्षा करके वो लोग यहाँ से ले जाते हैं। तो आप भी कुछ करेंगे तो अपने एरिया की प्लीज़ देख लीजिएगा, जब आप बड़े स्केल पे करें तो किसी स्टैंडर्ड जो जो बायो हैजर्ड वाली कंपनी है उससे लिंक कर लीजिएगा, नहीं तो ये ना ना सिर्फ अनसेफ है, ये इलीगल रहेगा डिस्पोज करना। मैं देखता हूँ कि अक्सर जो सरकारी क्लिनिक होते हैं वो तो बड़े ही गैर जिम्मेदाराना तरीके से आ, सामान मेडिकल वेस्ट डिस्पोज करते हैं।
But I don't wanna overdo that. So fan with wet towel.
Tejashwi जी, जब ज़रूरत होती है, जैसे जो जो गाय काउ शेड में अंदर रहती है उनके गोबर लग जाता है तो उन्हें नहला तो नहीं पाते, हम रब करके और वेट टॉवल से साफ ज़रूर करते हैं। डॉग्स को डेफिनेटली नहलाते हैं।
Okay, anyway, Sanji's almost
मोहिता जी, जो वीगन कर्ड है इट्स वेरी इजी, दो तरह के दूध से बन सकता है, तीन तरह के actually, coconut milk, peanut milk जो मेरा फेवरेट है, easy to make, and soy milk. इन तीनों की जो पीनट मिल्क है, सोए मिल्क है, इसकी रेसिपी हमारे यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी या हमारे पीपल फार्म प्रोडक्ट्स पेज पे होगी। उसके अलावा यदि जब आप इसका दही बनाना चाहते हैं तो आपको स्टार्टर चाहिए, तो आप नॉर्मल दही का खट्टा भी यूज़ कर सकते हैं शुरू में, या फिर आप ग्रीन चिली के स्टेम्स यूज़ कर सकते हैं।
for a few
अगर आपको और इससे ज़्यादा डिटेल चाहिए आप प्लीज़ मुझे डायरेक्ट मैसेज कर लीजिएगा।
Seems like he has an upper respiratory infection.
Sorry, मीमी कैमरे पे कम आती है इसलिए मैं मीमी पे फोकस्ड हूँ।
So I don't know. Just give him all the symptoms.
शैलजा जी, उम्मीद यही है कि तुलसी जल्दी से ठीक हो जाएगी। तेजस्विनी जी, आप शायद लेट आए, बेटी जी से मैं मिलवा चुका हूँ, वो छुपी हुई है खुरली में। गर्मी अब धीरे धीरे बढ़ रही है ना। Ratan ji, it's a mini Jungle Book story. हाँ, जंगल बुक स्टोरी है पर मोगली नहीं है यहाँ पे। <laughs> सारे इंसान इंसानों के द्वारा ही पाले गए हैं। एनी एनिमल, विनोद जी, जी एक सेकंड में बताता हूँ। Hey Joe, how many animals have been total adopted from Peepal Farm so far since we started?
Over a hundred. I don't know the exact
Over hundred? जी, सौ से ऊपर ज्यादा जानवर, जिसमें ज्यादातर जाहिर सी बात है कुत्ते हैं, अडॉप्ट हो चुके हैं। कई बैल अडॉप्ट हुए हैं, एक दो पर मुझे नहीं पता, और, और कई गाय भी अडॉप्ट हुई हैं पर मुझे नहीं पता कि क्या कहूँ, वो अडॉप्शन है क्योंकि जो लोग उन्हें ले जा रहे हैं वो फिर वापस, जो उसकी ज़िंदगी है वो तो यातना वाली है, वो दूध देगी, उसके बछड़े मरेंगे, बूढ़ी गाय फिर अबैंडन होगी। पर हाँ, कहने को हाँ, गाय भी, गाय भी अडॉप्ट हुई है हमारे यहाँ से। अंश जी, मैं आपको आपकी कैट के बारे में कोई सलाह नहीं दे पाऊंगा। हमारा एक ग्रुप है F B dot com slash groups slash vets who care, आप वहाँ जाइए, वहाँ पे पोस्ट करिए, वहाँ पे बड़े सारे क्वालिफाइड वेट्स हैं जो आपको बेहतर गाइड कर पाएंगे।
नदीम जी, हनुमान जी की तो चोट अब बहुत बेहतर है। आ, द्युति जी, मैं <laughs> मुझे तो मेरी माँ ने ठीक से पाला है और माँ बाप दोनों ही थे तो अब तो खैर पिताजी नहीं रहे, पर मैं इसलिए मोगली क्वालिफाई नहीं करूँगा। Let's go inside Moti is waiting for his turn ठीक है नागेंद्र जी, चलते हैं अंदर। कल ज़्यादा एक्टिव था मोती, आज तो ही रहा है। तो आपने देखा है, इसको हमने सीमेंट का एक सैक दे रखा है जिस पे ये लेटा हुआ है। अब सीमेंट के सैक से क्या है कि हमारे लिए लॉन्ड्री करना जो है आसान हो जाता है, क्योंकि इस जगह को चलाने के लिए ना हमें बेहद मतलब इट्स नॉट कि भाई हम एनिमल को मोस्ट 100% कंफर्टेबल कैसे कर सकते हैं। कई बार हमें बैलेंस करना पड़ता है कि भाई हम फोम का गद्दा दें तो वो ज़्यादा कंफर्टेबल है, पर सीमेंट का सैक है तो हमारे लिए लॉन्ड्री मैनेज करना ज़्यादा आसान है, क्योंकि धोना ज़्यादा आसान है। एनीवे anyway, देखिए जो है I try to keep it real, मैं आपको वो पिक्चर देता हूँ जो असल में होता है, ताकि जब आप लोग ये करना शुरू करें तो आप किसी इसको फॉल्स इमेज से ना कंपेयर करें। ठीक है, हम अपना बेस्ट करते हैं, कुछ ना करने से तो बेहतर ही है। प्रभात जी, हमने कंस्ट्रक्शन शुरू की थी दिसंबर ऑफ 2014 में। 2015 अगस्त में हमने वॉलंटियर्स लेना शुरू कर दिए थे और कंस्ट्रक्शन जब शुरू हुई उसके 2-3 दिन पश्चात ही रेस्क्यूज भी होना शुरू हो गए थे, क्योंकि अब भाई जानवर दिख जाता है तो क्या करें, सड़क पे तो छोड़ना मुश्किल है। रतन जी, आपकी वाइफ क्यों सरप्राइज होती है जब आपको मैं जवाब देता हूँ? <laughs> सा एच जी, मैं आपका नाम शायद ठीक से प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा। आ, बिल्लो तो अभी थी, वो चली गई है। आपको पता है बिल्लियों का, नोबडी ओन्स अ कैट, उससे कहाँ किसी को हेलो करा सकते हैं। सूरज ठाकुर जी, जी जब एक बार लॉकडाउन खुल जाएगा, फिलहाल तो इस समय कोई भी आउटसाइडर फार्म के अंदर नहीं आ रहा। एक बार ये लॉकडाउन की सिचुएशन 100% क्लियर हो जाती है तो आइएगा, क्योंकि अभी तो थोड़ा आ, हम मैं नहीं चाहता कि गांव में हमारी तरफ कोई उंगली उठा दे कि भाई इनके यहाँ देखिए बाहर से कोई आया था, है ना। हम बाहर वाले हैं तो थोड़ा देख समझ के ज़्यादा चलना पड़ता है। नाइन्टी, नाइन्टी एट परसेंट लोग ठीक हैं, दो परसेंट लोग हैं जिन्हें भाई मैं पर्टिकुलरली पसंद नहीं हूँ।
तरुण जी, अगर आपका पागल होने से मतलब है कि कुत्ते को रेबीज हो गया है तो नहीं, रेबीज का इलाज नहीं है ना जानवरों में ना इंसानों में। अनफॉर्चुनेटली रेबीज की जो डेथ है वो बहुत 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 बुरी है और बेटर होगा कि उस डॉग को यूथनाइज कर देना, बिकॉज रेबीज का अगेन कोई इलाज नहीं है। प्लीज बिल्कुल आप पालमपुर से हमारे को विजिट कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपके पालमपुर में भी दो बहनें हैं, प्रतिभा वेरोनिका, जो जानवरों की बहुत सेवा करती हैं, आप उनसे भी जुड़ सकते हैं। आप मुझसे मैसेज करेंगे तो मैं आपको उनका कांटेक्ट दे दूंगा। उदय जी, मेरा, मेरी फैमिली है हिमाचल में, तो इस तरह से हमने लैंड लिया। आशीष जी, बिल्कुल हमारा जो लैंड है लिंक रोड पे है। ये वन ऑफ द क्राइटेरियाज था कि भाई आ, हम लैंड वहीं पे ले, क्योंकि हमें पता था कि भूसे का ट्रक अदरवाइज कैसे ले पाएंगे, मैनुअल ढुलाई तो बहुत ज़्यादा महंगी पड़ जाएगी। देखिए, कोई भी जो इस पूरे कमेंट थ्रेड में इलाज के बारे में पूछ रहा है, मैं बिल्कुल गाइड नहीं कर पाऊंगा आपको। I am not a qualified vet. आप प्लीज़ वेट्स हू केयर करके ग्रुप है वहाँ पे पोस्ट करिएगा, ताकि जो आपकी क्वेरी है उससे और लोग भी लाभान्वित हों। जब उसको कोई वेट रिप्लाई करेगा तो वहाँ पे एक रिकॉर्ड सा हो जाएगा, है ना। ऐसे करते हैं। रतन जी, ऑफ कोर्स आप वैल्यूड हैं, चाहे मैं आपका कमेंट मिस कर दूं, पर प्लीज जस्ट बिकॉज इतने कमेंट और मैं थोड़ा देखने पे ध्यान देता हूं कि भाई मैं गिर ना जाऊं, बड़ा एम्बेरसिंग रहेगा लाइव कैमरे पे चलते हुए मैं लुढ़क गया। थोड़ा देख के चलता हूँ, थोड़ा जानवरों की तरफ भी देखता हूँ, तो कमेंट कई मिस हो जाते हैं। इसको प्लीज़ पर्सनली मत लीजिएगा। एनी वे लाइफ में this is a great rule जिसे मैं तो फॉलो करता हूँ। I don't take things personally. मेरी कोशिश होती है, जैसे मान लीजिए मैंने किसी को फ़ोन किया, उसने नहीं उठाया, तो मैं यही अज्यूम करता हूँ कि भैया बिजी होंगे साहब, और ये नहीं सोचता कि यार देखो मेरा फ़ोन नहीं उठाया, इसको ये मुझसे नाराज़ है या कुछ। मोनिका जी, शिवानी जो है कम्बूचा के ऑर्डर पैक कर रही है। चाहे हमारा प्रोडक्ट्स का काम बिल्कुल बंद हो गया था लॉकडाउन के दौरान, अब हमने अमेजोन पे धीरे धीरे चीज़ें लिस्ट की हैं और कम्बूचा हर रोज़ लाइक दस, ग्यारह, बारह, पंद्रह ऑर्डर जा रहे हैं, तो वो वो हैंडल कर रही है। वैभव जी सुंदर ठीक है, ये देखिए ये ओके। अब हम पैंट चाटेंगे जो मिल जाए। भवेश जी राधे राधे। मनी जी हम कांगड़ा में हैं, एचपी में, आप गूगल मैप्स पे डालेंगे तो आ जाएगा। यार तुम एक आध दो मेरे पास पैंट हैं, उन्हें तुम ये कर दो। तमूर जी थैंक यू पाकिस्तान से हमारे साथ जुड़ने के लिए।
मुझे अच्छा लगता है जब हम लोग सियासत को परे रख के लोग हम जुड़ते हैं और you know like एक सेकंड बाबा, क्या है? क्या मैं एक थॉट कंप्लीट नहीं कर सकता क्योंकि तुम्हें मुझे चाटना है। एनीवे thank you कि हम सियासत को परे रख के एक दूसरे से जुड़ते हैं लोग। ओके, बेटी जी का पूछ रहे हैं, मैं बेटी जी से लास्ट मिलवाता हूँ, फिर उसके बाद हम चलते हैं। ये तो संजू बाबा हैं। संजू संजू डरा रहा है? नहीं। और ये रही बेटी जी। शायद ये नाराज़ है, मैंने इसको केला नहीं दिया, बाकी गाय को केला दे दिया, इस तक आते आते ख़त्म था, पर इसे लंच में मिलेगा केला, फिर शायद अपने आप एक्साइट हो जाएगी। तेजश्री जी, बर्ड्स आए हैं, बर्ड्स के साथ हमारा लक ठीक नहीं रहा। बैट्स आते हैं, कई बार पावर लाइन में फंस जाते हैं, ना बैट बचे आ, दो कौए ज़रूर ठीक हुए थे और वो उड़ गए थे। नेहा जी, मुझे नहीं पता कि ये क्यों चाटते हैं, क्या ये अफेक्शन दिखा रहे होते हैं, ये एक दूसरे को चाटते हैं, ये एक दूसरे को ग्रूम करते हैं। Maybe this is the way they are showing affection. हो सकता है जीभ में खुजली हो रही हो, पर <laughs> मैं नहीं कह सकता। ओ वानी, मैक्लोडगंज यहाँ से फिफ्टी की फिफ्टी मिनट्स दूर है, कुल मिला के उन्नीस किलोमीटर, अगर हम लंबा रास्ता ले तो उन्नीस किलोमीटर, शॉर्टकट से थोड़ा और छोटा है। रेबेका, यहाँ पे आ, जो अबैंडन्ड स्ट्रेज हैं उनका इलाज चलता है, पर हम परमानेंट नहीं रखते। लिंक का फ़ोन नंबर ऐड करते ही पीपल फार्म का एड्रेस शो कर गया Robin sir. Oh that's great Vasudha ji. Somesh ji, thank you for wanting to donate. Peepal Farm की वेबसाइट पे एक सपोर्ट करके लिंक है, आप वहाँ से डोनेट कर सकते हैं। और किसी जानवर से आप लोग मिलना चाहेंगे? गजेंद्र जी, तुलसी का सेम ट्रीटमेंट चल रहा है, thank you, आपने कल एक ट्रीटमेंट सजेस्ट किया था, पर उसका टेम्प लो है, हाई नहीं, और उसका ब्लड भी ऐसा कोई थिन नहीं लगा। बाय the way, निडी को आप लोग, निडी ने हमें ज्वाइन किया हुआ है, निडी ने अभी हमारा डोनेट का लिंक किया है। निडी बहुत दूर से बैठ के हमारे साथ जुड़ी हुई हैं एंड ये हमारे ग्रुप की मॉडरेटर हैं और मतलब स्वयं सेवक हैं ये, और ये हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं, तो आप प्लीज़ निडी को thank you कहिएगा।
कृणाल, अभी जब सिचुएशन क्लियर करेगी सरकार और बाहर के हालात जब थोड़े और नॉर्मल हो जाएँगे, जब मुझे पता है कि भाई अब सेफ़ है लोगों की आवाजाही, तब हम एक बारी फेसबुक पे ज़रूर नोटिफिकेशन डालेंगे कि हम ओपन हैं। विनोद जी वाइल्ड एनिमल्स कौन से क्योर हुए हैं हमारे यहाँ? बन, वो मंकी ही है वाइल्ड एनिमल में तो। और एक वो था गोह। पर वो नहीं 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 नहीं, गो आई थी और भाग गई थी। नहीं ट्रीट नहीं हुई थी। तुम शेड में हो, तुम्हारी शक्ल नहीं अच्छी आ रही। इधर चलते हैं। ये देखिए, ये तीनों का लाइनअप है। चारों का एक्चुअली ये बैठे हे गुनगुन ने जाना था ना आज? कल कल जाना है। सॉरी गुनगुन ने आज जाना था पालमपुर। ओके पहले ये गुरु है बैठा है, तुलसी, फिर गुनगुन और ये बाबू बिंदास पीछे बैठे हैं जो। तो गुनगुन ने आज जाना था पालमपुर पर लास्ट मिनट कैंसिलेशन हुई है तो वो कल जाएगी। Thank you Vasudha निडी आपको बड़े सारे लोग थैंक यू देवराज जी शायद कमेंट ऊपर निकल गया होगा, आप दोबारा पूछेंगे प्लीज़
भैया
जी।
सांप
ये देखिए एक सांप, ये पॉइजनस वैरायटी नहीं है लेकिन, है? कहाँ जाएगा ये? ये राधा और बॉबी ने पॉइंट आउट किया है कि ओके चलिए बाहर ही जा रहे हैं साहब अपने आप ही। बाय। भोला कहाँ है? ओ बाय द वे सॉरी मैं आप लोगों से कल मैं भोला से मिलवाना चाह रहा था, पर इतने जानवरों की तबीयत ख़राब थी, मैं मिलवा नहीं पाया। भोला का बहुत बड़ा मैगट वूंड है और इसी के मैगट वूंड का एग्जाम्पल लेके हम भी अभी जो हमारे सारे ह्यूमंस हेल्पिंग एनिमल्स के व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, वहाँ पे आ, वो मैं एक मैगट वूंड ट्रीटमेंट का वीडियो डालूँगा आजकल में। ओके मैं थोड़ा शेड में चलता हूँ। यस हाँ जी, मैं यहाँ बैठ रहा हूँ आपके साथ, मैं कुछ कह नहीं रहा आपको। विशंबर जी, गाय लोग गाय का उपयोग के बाद उनका कोई इलाज नहीं है, ठीक है? वो लालची लोग हैं, जान लेकिन उन नहीं कभी, तो दूध छोड़ना पड़ेगा।
गजेंद्र जी एक सेकंड में बताता हूँ क्या ट्रीटमेंट हम दे रहे हैं तुलसी को। साहिल एक सेकंड एक एक डॉक्टर तू बताएगा कि तुलसी का क्या ट्रीटमेंट चल रहा है?
उसको डीएनएस दे रहे हैं एनएस
एक सेकंड सॉरी
डीएनएस डीएनएस और एनएस ट्राइवेक्ट न्यूरोकाइंड और इंटाकल और माइफेक्स।
तू खुद ही बता दे। कितने टाइम दिन में?
एक बार दिन में तीन दिन के लिए।
ठीक है, ये डॉक्टर अंकित ने बताया। ठीक है तो ये हमारे डॉक्टर साहब ने शिमला से बताया है कि ये ये ट्रीटमेंट है, लेकिन इसके अलावा आपके पास कोई सजेशन है गजेंद्र जी तो आप प्लीज़ मुझे डायरेक्ट मैसेज करिएगा। आई थिंक आपका पहले मैसेज आया हुआ है, कल से जो मैंने पढ़ा नहीं है सॉरी थोड़ा आ, समय की कमी की वजह से मैं थोड़ा अनरिस्पॉन्सिव हो जाता हूँ कई बारी। आप मुझे प्लीज़ मैसेज भेजिए, मैं ये एंड करते ही वीडियो चेक करूँगा।
साथ में एनरो भी है एनरोफ्लॉक्स
हाँ, एक और चीज़ हम दे रहे हैं साथ में,
इंजेक्शन एनरोफ्लॉक्सिन।
ओके इन ठीक है। Thank you Ashish ji, thank you for helping us grow. Obediently बैठे हैं सारे। एक्चुअली मतलब ये इन सबको पता है ना कि इन्हें खतरा नहीं है, इसलिए ये आराम से बैठे हैं। नरेंद्र जी नहीं, स्नेक हम रेस्क्यू नहीं करते, पर हमें नज़र आता है तो हम उसको थोड़ा रिलीज कर देते हैं बाहर, कि यहाँ पे उसको कुत्ते ना छेड़े, ना वो कुत्तों को छेड़े। शिव जी थैंक यू कि आपको हिंदी अच्छी लगी मेरी। दुर्भाग्य की बात यह है कि मातृभाषा होने के बावजूद भी जब हिंदी अच्छी हो तो लगता है कि भाई वाह। खैर होता क्या था बचपन में, जो मेरी माँ है वो मुझे नव भारत टाइम भी पढ़ने पे मजबूर करती थी और इंडियन एक्सप्रेस भी, तो दोनों अखबारें पढ़ता था, सेम खबर रहती थी ज़्यादातर दोनों में, तो कुछ जो मेरी हिंदी का शब्दकोश है वो अच्छा हो गया।
हाँ
राजपूत सनी जी, आप प्लीज़ पीपल फार्म को गूगल मैप्स पे डालेंगे तो आपको एग्जैक्ट लोकेशन आ जाएगी। पठानकोट धर्मशाला हाईवे पे हैं। सुमेश लगभग इस समय 40 से ऊपर। सत्यराम जी, सोर्स ऑफ इनकम है फार्म के प्रोडक्ट्स, एक फार्म स्टे चलाना, एक ग्रांट हमें मिली हुई है, सैलरीज कवर करती है, और बाकी जो है वो डोनेशंस हैं जिससे दवाइयाँ, खाना और अडॉप्शंस का खर्चा निकलता है। देवराज जी, आप प्लीज़ मुझे या तो मैसेज कर दीजिए या ईमेल कर दीजिए robin at peepal farm dot O R G पे। I am sorry कि मैंने आपका मैसेज मिस कर दिया, मैंने स्क्रॉल करा है पर बाबा रे। एनीवे
ठीक है।
बाय।
ट्रे दे दे मेरे को।
बाबू बिंदास का कल लिया।
है?